स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल मनोकामना सॉफ्ट्वियर पे तो देखिए आज मेरे पास एक फॉन आया है सैमसंग का 133 5G फॉन है और इसमें क्या प्रॉब्लम है वो आप लोग बताएंगे तो देखिए इसमें टच वर्थ नहीं करता है यह कस्ट्रमर का कहना है समसंग का अपडेट आने के बाद फॉन अपडेट किया उसके बाद टच नहीं काम कर रहा इसके अंदर तो सैमसंग में दोस्तों टो अक्सर फॉन आता है जतने फॉन आते हैं समसंग में अक्सर ब्लम आता है और आप क्वर डीजिवर का आ बडिका आपंगे चलिए कंपीटर पर आपको करना का होता है इसको हम फ्लेश करना में हैं हमें तर्स फाइल बर आता को इसका। फाइल कर लिंक में दे देंगे यह ओर है और उसका काम करना बंद कर दिया है तो अक्सर यह Samsung का phone में होता है तो Samsung का touch file modifier मिल जाता है आपको Google पे search करके आप लोग ले सकते हैं और Odin tools से place करके आसानी से problem का solve कर सकते हैं तो चलिए आप लोग को इस problem को हम solve करके दिखाएंगे तो आप लोग पूरा वीडियो को आन तक जहूर देखें प्लीज मेरा वीडियो को ने अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जहूर कर लिजेगा मेरे चैनल पे नए है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जहूर कर लिजेगा तो दोस्तों देखिए हम आप लोग के लिए software, hardware का, mobile का कोई भी problem आता है वीडियो लेके update आते रहते हैं तो प्लीज आप लोग support अपना बनाया रखें वीडियो अच्छा लगे देखिए वीडियो को लाइक और शेयर जहूर करें और चैनल को सब्सक्राइब जहूर कर लिजेगा चलिए हम इसका फाइल हमने सेलेक्ट कर लिया है इसका टच वर्क नहीं कर रहा है जिसको हम दाउनलोड मोड में लगा के देखिए यहां फॉन मेरा connect हो गया है अब connect होने के बाद अब उसको हम start कर देते हैं देखिए connect हो गया connect होने start करने के बाद देखिए मेरा flashing चालू हो गया तो यह कुछ दर 5-10 मिनट तक फ्लेस होगा मेरा साड़ा फाइल इसमें new से चड़ेगा और चड़ने के मां मेरा phone चालू होगा उसके बाद देखिए आप पास same version का file नहीं होता है तो file place नहीं लेता है तो इसका binary वेगरा match करना होता है तो इसलिए binary वेगरा हमने match करके फाइल डाउलोड किया है अब देखिए फ्लेस हो रहा है फ्लेस में थोड़ा सा time लेएगा दो मिनट दोस्तों वीडियो को थोड़ा सा हम fast कर देते हैं क्योंक कॉमेंट करके जरूर बताएं आप लोगों को proper solution हम जरूर बताएंगे और ऐसे हैं mobile software hardware का वीडियो बनाते हैं तो प्लीज आप लोग अगर support कीजिएगा तो जरूर हम वीडियो हमेशा आप लोगों के लिए के आते रहेंगे तो दोस्त देखिए अब मेरा flash होने ही वाला है तो last मेरा data flash हो रहा है मेरा four file वाला file था यह यह चार कभी संगल file का भी file होता है फ्लेस software यह four file वाला है यह चार फाइल इसमें flash होगा तो देखिए यहां done हो गया है place मेरा done हो गया और done होने के बादेखिए fone मेरा चालू हो गया और चलिय आप लोग इसको पुरा full चालू करते है चालू करके दिखाते है तो इसमें होता क्या है दोस्तों आप लोग पूरा data खो देते हैं क्योंकि इसमें data का जाना-जाना तह है क्योंकि data कोई there अगर आप Samsung का कोई भी फॉन लेते हैं अगर डिस्प्ले चेंज किये हुए हैं कोपी डिस्प्ले है आपका फॉन में तो आप कभी भी भूल कर अपडेट ना करें अपडेट करेंगे आपका टच वर्ट करना बंद कर देगा उसके बाद आप कहीं भी जाएंगे तो आपको उ कर रहा है नहीं मेरे साब से तो पुरा ही टच वर्ट करना चाहिए दोस्तों क्योंकि हमने पैसे से पहले भी कई फॉन बना चुके हैं तो हम पहले वीडियो नहीं बनाए थे तो हम सोचे इस बार आप लोगों को बहुत सारे को लोगों को परशानी होते हैं तो हम इस वीड तट शम कर देखे रहा है। यही होता है। अगर आपका फॉन में उरिजिन डिस्प्लेय है तो आप अपडेट कर देएं कोई दिकत नहीं होगा। अगर अबडेट करते हैं तो तर काम करना बंद कर देता है। सैंसंग का लगभग लगभग सभी शेटों में ये प्रव्लम है तो ये आप अपने ध्यान से करें अपडेट सैंसंग का जो भी करते हैं आपके फॉन में अगर कोपी डिस्प्लेई हो तो ठीक है तो देखिए इसके बाद भी अगर केस्टमर अपडेट इसको में लाटेस्ट प्रोपर तरीका से बिल्कुल अच्छे से काम कर रहा है कोई दिक्कत नहीं होगा अब अपडेट भी नहीं मांगेगा क्योंकि मैंने लाटेस्ट फाइल अपडेट इसका चराया है प्रोपर टर्ज मेरा काम कर रहा है चलिए इसका अप्रोपर फूरा फुरली अप्डेटेड बेट अधने बाद दोस्तो वीडियो अच्छा लागे तो वीडियो को लाइक से जोड़ कर जेका चैनल को कर लिजेगा और आप लोग ऐसी सपोर्ट कीजिए हम लोको तो आप वीडियो ऐसे हम लेकर आते रहेंगे रंद्यवाद मिलते हैं फिर से किसी दूसरे वीडियो में तब तब तक के लिए जय हैं जय भारत दोस्तो देखिए बिल्कुल मेरा टच्स और प्रोफिट काम कर रहा तो धन्यवाद दोस्तो